दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दिल्ली में Aam Adami Party की चुनावी जीत को लेकर अगर मैं ये कहूं कि इसके तीन बड़े फैक्टर्स हैं, तीन बड़ी वजहें हैं जिनकी वजह से ये जीत हुई है, तो इनमें दो पर आप चौंकेंगे। पहला तो ये कि केजरीवाल सरकार की व्यवस्थित जन कल्याणकारी योजनाओं की जीत है ये, यानी जो वेलफेयर स्कीम्स जिसमें शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवहन में आ, महिलाओं को मुफ्त यात्रा वगैरह वगैरह बहुत सारी ऐसी योजनाएं इनकी थी। इस पर किसी को कोई, मुझे नहीं लगता कि आ, अलग ओपिनियन होगी, इसमें कोई दो राय नहीं कि एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर यह है। लेकिन जो दो और मैं कारण बताने जा रहा हूं वो चौंकना स्वाभाविक है। दूसरा जो फैक्टर है इस जीत का वो है गठबंधन की जीत। अब आप चौंकेंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, मैं बताऊंगा। और तीसरा बात, तीसरी जो वजह है वो shaheen bagh की भी ये जीत है। तो आइए अब दूसरे और तीसरे फैक्टर्स पर हम बात करें। केजरीवाल साहब ने दिल्ली का ये चुनाव गठबंधन के बल पर जीता। अगर जब मैं ये कह रहा हूं तो आप ये न समझें कि गठबंधन किसी दल या किसी नेता से था। उन्होंने जनता से गठबंधन किया, उन्होंने जन समूहों के साथ गठबंधन किया। ये गठबंधन दो स्तरीय था, सामाजिक स्तर पर और राजनीतिक स्तर पर, सोशल और पॉलिटिकल दोनों स्तरों पर। केजरीवाल जी की जो राजनीतिक सोच है, जो पार्टी है, उसकी जो अपनी वैचारिकी है, इससे अलग, इससे यहां तक कि असहमत लोगों के साथ भी उनका गठबंधन हुआ या लोगों ने उनकी पार्टी के साथ गठबंधन किया। इसमें ऐसे प्रगतिशील, यहां तक कि वामपंथी और Congress समर्थक भी थे दिल्ली में, जो Aam Adami Party के प्रति किसी तरह की सिंपैथी न रखने के बावजूद मोदी और शाह को हराने के लिए, यानी भारतीय जनता पार्टी की जो मोदी शाह जोड़ी है उसको हराने के लिए पूरी लामबंदी उन्होंने कर ली Aam Adami Party के साथ। तो ये एक अदृश्य गठबंधन था जिसको आप इनकार नहीं कर सकते, या कोई भी पॉलिटिकल जो एनालिस्ट है, विश्लेषक है, वो शायद ही इससे इनकार करे कि दिल्ली की इस बार की जीत में ऐसे ग्रुप्स का, ऐसे समूहों का, ऐसे इंडिविजुअल्स की एक बड़ी तादाद थी जो Aam Adami Party के समर्थक तो नहीं हैं, लेकिन उन्होंने आम आदमी का समर्थन, Aam Adami Party का समर्थन Aam Adami Party के कट्टर जो समर्थक और उसके पार्टी मेंबर हैं, समर्थ और सदस्य हैं, उनसे बढ़ चढ़ कर किया। अनेक लोगों ने तो चंदे भी दिए, जो हमारी जानकारी है।
अल्पसंख्यक लोग, माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग जिनकी पहली पसंद कभी केजरीवाल साहब नहीं हुआ करते थे, उन्होंने भी राज्य के चुनाव में Congress को छोड़कर Aam Adami Party का साथ दिया, जबकि कुछ ही महीने पहले लोकसभा में उनके बड़े हिस्से ने दिल्ली में Congress का साथ दिया था। दोस्तों, बहुजन समाज पार्टी, उसको इस चुनाव में अभी तक के जो आंकड़े मेरे सामने आए हैं उसमें 0.7 परसेंट वोट मिला। 0.7 परसेंट। 2013 में उसे पांच फीसदी से ज्यादा वोट मिले थे। दलित व्यापक तौर पर Aam Adami Party के साथ इस बार आया। ये एक चौंकाने वाली बात है। बहुजन समाज पार्टी का बिल्कुल बंटाधार हो गया। इसीलिए मैं कहता हूं कि ये भाजपा गठबंधन के विरुद्ध Aam Adami Party के साथ खड़े एक खास किस्म के सामाजिक राजनीतिक गठबंधन की जीत है। और ये shaheen bagh की जीत क्यों मैं कह रहा हूं? ये shaheen bagh की जीत इसलिए है दोस्तों क्योंकि भाजपा और उसके जितने बड़े नेता हैं उन्होंने shaheen bagh का हवाला देकर चुनाव लड़ा केजरीवाल साहब से। केजरीवाल साहब shaheen bagh के नाम से भागते रहे। केजरीवाल साहब चाहते थे कि shaheen bagh का जिक्र इस चुनाव में न किया जाए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता, उसके टॉप लीडर्स बार बार shaheen bagh shaheen bagh करते रहे और shaheen bagh बिल्कुल खामोशी के साथ देखता रहा। तो सच पूछिए तो shaheen bagh के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी ने जितनी लामबंदी की, shaheen bagh को जितना निशाने पर डाला, ये सब जो है मिसफायर किया। और वे लोग जो shaheen bagh के पक्ष में थे या जो shaheen bagh को लेकर बहुत न्यूट्रल भी थे, वो सब के सब केजरीवाल साहब के साथ आ गए। ये एक बड़ा कारण है। इसीलिए मैं कहता हूं कि ये shaheen bagh की भी जीत है। इस बार दिल्ली की 70 में Aam Adami Party को बासठ सीटें और तिरपन दशमलव पांच सात फीसदी वोट मिले हैं, जबकि भारतीय जनता पार्टी को आठ सीटें और अड़तीस दशमलव पांच फीसदी वोट हासिल हुए। अब आइए इस चुनाव के राष्ट्रीय राजनीतिक निहितार्थ की हम पड़ताल करें। आज देश के सामने सबसे बड़ा राजनीतिक मुद्दा दोस्तों क्या है? आज देश के सामने एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा है सी ए ए, एनआरसी और संवैधानिक लोकतंत्र पर मंडराता एक बड़ा खतरा। इस पर राजनीति में साफ विभाजन है। Aam Adami Party ने एक बार फिर साफ कर दिया कि इस विभाजन में वो केंद्रीय सत्ता के विरोध में खड़ी है। अब राष्ट्रीय परिदृश्य देखिए, केंद्र में सरकार जरूर सीए एनआरसी वालों की है, लेकिन राज्यों की सरकारें किनकी हैं और वे सीएए एनआरसी पर क्या विचार रखते हैं दोस्तों? आज के हालात ये हैं कि देश के सिर्फ तीन राज्य यानी उत्तर प्रदेश, असम और कर्नाटक को छोड़ दें तो अब भाजपा के पास किसी प्रमुख राज्य में उसकी अगुवाई वाली सरकार नहीं है। हाँ, एनडीए बैनर वाले गठबंधन की अगुवाई में देश में करीब करीब एक दर्जन के आसपास सरकारें जरूर हैं।
उनके अलावा अगर आप एक और नाम जोड़ लीजिए बिहार का, जहां एनडीए की सरकार है, लेकिन उसकी अगुवाई जो है भारतीय जनता पार्टी के, पा, के पास ना होकर के जनता दल यू के पास है। इसके अलावा जितने एनडीए शासित राज्य हैं वे सभी छोटे-छोटे हैं। देश के नक्शे पर इस राजनीतिक परिदृश्य को देखें तो भारतीय जनता पार्टी और उसकी अगुवाई वाला जो एनडीए है उसका आधार लगातार सिमटता नजर आ रहा है। सन 2017 तक भाजपा या एनडीए की देश के 19 राज्यों में सरकारें थीं। इन राज्यों में देश की बहत्तर फीसदी आबादी रहती थी दोस्तों। आज उसके पास एक दर्जन से अधिक जिन राज्यों में सरकारें हैं उनमें देश की आबादी का महज 40 से 42 फीसदी के बीच का हिस्सा रहता है। यानी आधी आबादी से भी कम हिस्से वाले हलके में भाजपा या इसके सहयोगियों का शासन रह गया है। ये सब आरएसएस भाजपा की धर्म संप्रदाय के चुनावी इस्तेमाल, नफरत और विभाजन की राजनीति और उसके महाप्रतापी मोदी जी जैसे प्रभावशाली नेता के रहने के बावजूद हुआ है। विपक्ष के पास इस वक्त देश के 12 राज्यों में सरकारें हैं और यहां देश की आबादी का कुल उनसठ फीसदी, अट्ठावन उनसठ फीसदी हिस्सा रहता है। यानी विपक्ष के दायरे में ज्यादा बड़ी आबादी आ गई है। पिछले दो सालों में भाजपा एनडीए ने सात राज्यों में दोस्तों अपनी सत्ता गंवाई है। दिल्ली चुनाव नतीजों पर मुख्यधारा मीडिया यानी गोदी मीडिया जिसको कहते हैं और जनपक्षी मीडिया या डिजिटल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स हैं, इन पर तरह-तरह की रिएक्शंस आ रही हैं। कुछ लोगों ने केजरीवाल की जीत को सॉफ्ट हिंदुत्व की जीत कहा है और इसके लिए दलील दी है कि चुनाव में उन्होंने हनुमान चालीसा पढ़ा था, उन्होंने shaheen bagh जाने से भी परहेज किया था। चुनाव के बाद वो हनुमान मंदिर गए और बाद में पत्रकारों से भी कह दिया कि उनकी जीत के लिए दिल्ली की जनता का शुक्रिया और हनुमान जी का भी शुक्रिया। कुछ लोगों का सेकुलर मिजाज इससे डोल गया। पर दिल्ली की Aam Adami Party की चुनावी जीत की व्याख्या इतने संकीर्ण दायरे और सीमित आधारों पर मुझे नहीं लगता है कि होनी चाहिए। किसी पार्टी का नेता अगर धार्मिक है तो ये उसकी अपनी संवैधानिक स्वतंत्रता है। उसकी राजनीति का मूल्यांकन सिर्फ और सिर्फ उसके किसी एक बयान या उसकी धार्मिकता के आधार पर नहीं हो सकता। तमाम प्रतिकूलताओं के बीच पांच साल अगर उसने सफलतापूर्वक सरकार चलाई और फिर से जनादेश हासिल किया है, और वो भी इतना शानदार जनादेश, तो इसकी व्याख्या भावुकता और मैं समझता हूं कि निजी पसंदगी नापसंदगी के बजाय ठोस राजनीतिक तथ्यों, उस पार्टी के कामकाज और एजेंडे के आधार पर करनी होगी। दिल्ली की केजरीवाल सरकार की सबसे बड़ी यूएसपी क्या रही? बिजली, पानी, शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में उनके काम। ऐसे दौर में जब केंद्र की मोदी सरकार और देश प्रदेश के तमाम जो कथित आ, आ, उदार जो आर्थिक विचार के लोग हैं, आ, लिबरल जो इकोनॉमिस्ट हैं, वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि जनता के कल्याणकारी कामों से सरकारों को परहेज करना चाहिए।
केजरीवाल सरकार ने दिल्ली में स्कूलों और अस्पतालों को सुधारने, संवारने पर खर्च करना शुरू किया, इसको दरकिनार कर, इस तरह के विचार को दरकिनार कर। बजट का एक तिहाई से अधिक उन्होंने इन मदों पर खर्च करने का फैसला किया और उसे करके दिखाया। उनकी सरकार ने महिलाओं के लिए दिल्ली में बस यात्रा मुफ्त की तो उनके विरोधियों, खासकर जो भारतीय जनता पार्टी है और उनके जो समर्थक हैं, उन्होंने जमकर कोसा कि केजरी सरकार फंड, सरकारी फंड को खैरात में लुटा रहा है। लेकिन कैसी विडंबना रही कि ठीक उसी दौर में मोदी सरकार ने प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के देसी विदेशी दौरों के लिए नए बोइंग ट्रिपल सेवन विमान खरीदने का फैसला किया। मिसाइल डिफेंस सिस्टम से लैस इन जहाजों को, इनकी जो खरीद है और उनकी साज सज्जा है, उन पर कुल अड़तालीस सौ करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। ये जहाज इसी वर्ष जुलाई में आने वाले हैं और फ्लीट में शामिल हो जाएंगे। फिलहाल इस बार के बजट में इसके लिए 810 करोड़ से ज्यादा रकम एलोकेट की गई है। तो अब आप सोच लीजिए पार्टी क्या कहती है और असलियत क्या है। अपनी आत्मा और आकार में संघ भाजपा हमेशा से जनविरोधी रहे हैं दोस्तों, और आज भी हैं। फिर भी जनता उनके पक्ष में चली जाती है लोकसभा चुनाव में और कई स्टेट्स में भी। उन्हें आम जनता पर सरकारी धन का निवेश अच्छा नहीं लगता। वे सिर्फ धनपतियों और कारपोरेट के बीच सरकारी फंड को लुटाने को सही निवेश मानते हैं। इसी बल पर उन्हें देश के उद्योगपतियों की तरफ से सबसे अधिक चुनावी फंड मिलता है और यह कोई राज की बात नहीं है, चुनाव आयोग के रिकॉर्ड्स में दर्ज है। दोस्तों, ये वो पार्टी है जिसके पूर्व अवतार जनसंघ ने बैंकों के राष्ट्रीयकरण का विरोध किया था। राजाओं के प्रिवी पर्स पर जब बंदी लगाई गई तो उसका भी विरोध किया था और कश्मीर, केरल, कर्नाटक और बंगाल में जब भूमि सुधार हो रहे थे तब भी विरोध किया था। आज वो सरकारी बैंकों को फिर से निजी हाथों में दे रही है। एलआईसी तक में निजी क्षेत्र की घुसपैठ के लिए रास्ता बना रही है। एयर इंडिया, रेलवे, बीपीसीएल, तमाम जो बड़ी बड़ी पीएसयूज हैं और न जाने कितने पीएसयूज, आप नाम जिनका लीजिए जिनको हमको याद भी नहीं आ रहा है, न जाने कितनी लाइन में है कि कैसे इनको बेच दिया जाए, कैसे इनको डिसइन्वेस्ट कर दिया जाए। ऐसी जन विरोधी राजनीति ने धर्म संप्रदाय का सहारा लेकर दो दो बार देश में जनादेश हासिल कर रखा है, तो ये एक साधारण बात नहीं है। ऐसी असाधारण परिस्थिति और ऐसे असाधारण राजनीतिक प्रतिद्वंदी का सामना सिर्फ कुछ भावुक क्रांतिकारी जुमलों से और नारों से संभव नहीं हो सकता है। ये बात केजरीवाल की पार्टी ने दिल्ली में कम से कम अच्छी तरह समझा। अब आप देखिए इस चुनाव में देश के सबसे ताकतवर नेता और सरकार चलाने वाले दल के क्या नारे थे। केजरीवाल आतंकवादी है, बाबरपुर में ऐसा बटन दबाओ कि करंट shaheen bagh को लगे, गोली मारो, अब इसके बाद जो गाली है मैं नहीं ले रहा हूं, shaheen bagh वाले दिल्ली में फिर मुगलों का राज बना देंगे, इसीलिए भाजपा को जिताओ।
फिर क्या था नारा? भाजपा नहीं जीती तो shaheen bagh वाले आपके घरों में घुसकर बहु बेटियों को रेप करेंगे। आठ फरवरी को भारत पाकिस्तान का मैच होगा। तो इतने विषैले नारों और आह्वानों को अगर केजरीवाल की पार्टी ने दिल्ली में बेअसर कर दिया तो क्या इसे जहर और नफरत की राजनीति की हार नहीं कहेंगे? सिर्फ यह कहकर आप केजरीवाल की जीत को मलिन नहीं कर सकते कि वो चुनाव के दौरान shaheen bagh क्यों नहीं गए। अरे भाई, उनका स्थानीय उम्मीदवार अमानतुल्लाह खां इकहत्तर हजार से भी अधिक वोटों से shaheen bagh वाले इलाके से चुनाव जीता है और जो आज से नहीं बीते छह सालों से लगातार अमानतुल्लाह अमानतुल्लाह खां भाजपा के निशाने पर रहा है। इतने हमले उस पर हुए, हिंदुओं को उसे, हिंदुओं का उसको दुश्मन कह दिया गया। वो लगातार shaheen bagh के साथ रहा है। केजरीवाल ने उसकी उम्मीदवारी तो रद्द नहीं की, वो अपनी पार्टी के किसी सॉफ्ट हिंदुत्ववादी को तो वहां नहीं भेजे चुनाव लड़ने के लिए। उसी अमानतुल, अमानतुल्लाह खां को उन्होंने मैदान में उतारा और वो जीतकर फिर असेंबली पहुंचा है। दिल्ली में आम आदमी की जो पार्टी, Aam Adami Party जो है, उसकी शानदार चुनावी जीत और भाजपा की इस करारी हार को हमें कैसे देखना चाहिए? मैं समझता हूं कि सीए एनआरसी के अगर चश्मे से भी देखें तो दोस्तों, सीए एनआरसी के राष्ट्रीय मुद्दा बनने के बाद यह दूसरा चुनाव था। इससे पहले झारखंड का चुनाव हुआ था कुछ साल पहले, कुछ समय पहले दिसंबर में। इन दोनों चुनावों में भाजपा को बुरी तरह हारना पड़ा है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि सीए एनआरसी पर इतने जबरदस्त कैंपेन के बावजूद भारतीय जनता पार्टी की बात को जनता नहीं मान रही है। तो जो सीए एनआरसी के भाजपा और संघ का जो एजेंडा है उसके मुखालफत में मुख्यमंत्री केजरीवाल सिर्फ न रहे, न सिर्फ उनकी पार्टी रही, बल्कि उन्होंने पार्लियामेंट में उनके जो मेंबर्स हैं उन्होंने संसद में कैब पर बाकायदे मतदान किया उसके विरोध में। तो ये बात मुझे लगता है कि हमें समझनी चाहिए और सिर्फ हनुमान चालीसा और हनुमान मंदिर में जाने को लेकर उनकी जो पॉलिटिकल लाइन है, खासकर जो पोलराइजिंग इश्यूज हैं, हाँ ये मान सकता हूं कि कुछ एक इश्यूज पर उनमें उतनी सफाई नहीं है, हो सकता है कि उनकी अपनी समस्याएं हों और इस देश की बहुत सारी क्षेत्रीय पार्टियों की समस्या है, जैसे कश्मीर का मसला। लेकिन सीए एनआरसी जो आज एक सबसे बड़ा अहम मसला बना हुआ है, उस पर केजरीवाल की पोजीशन और उनकी पार्टी की पोजीशन दोस्तों जो और मेजर अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज हैं लगभग उनके साथ है। तो दोस्तों इसीलिए मैं कहता हूं कि इस मामले में ज्यादा व्यावहारिक नजरिए की दरकार है। यह कहना एक हद तक मैं सही मानता हूं कि केजरीवाल की जीत देश में फैलाई जा रही जो नफरत की राजनीति है वो शायद उसका राष्ट्रीय स्तर पर मुकम्मल जवाब नहीं हो सकती।
पर इस बात से भला कैसे कोई इनकार कर सकता है कि राष्ट्रीय राजधानी के सीमित दायरे में ही सही नफरत की राजनीति का ये एक महत्वपूर्ण टैक्टिकल जवाब है। इसका विस्तार अगर कंटेंट और फॉर्म यानी राजनीतिक विचार और जनाधार के स्तर पर हो तो मुकम्मल जवाब देना आसान हो जाएगा। यानी कम से कम केजरीवाल की जीत नफरत की राजनीति को मुकम्मल जवाब देने का रास्ता बनाती है या रास्ता दिखाती है। इसलिए मैं समझता हूं दोस्तों, उसका खैर मकदम खुले दिमाग से, खुले दिल से होना चाहिए। इन्हीं शब्दों के साथ आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।